तो चलिएगा दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel CGPSC ADDA में। मेरा नाम अजीत कुमार दास है। दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो जो है एक बहुत ही सीरियस टॉपिक पर है। देखिएगा, आज मैं बिल्कुल भी हंसी मजाक के मूड में नहीं हूँ क्योंकि देखिएगा पूरा मुद्दा ही बहुत सीरियस नोट पर है और इसके संबंध में मैंने आपको पहले ही आगाह किया था, लेकिन देखिएगा छात्र अपने ही जिद में रहते हैं और उसी का खामियाजा देखिएगा आगे उनको भुगतना पड़ेगा। साइड में देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है न्यूज़पेपर कटिंग दिया हुआ है और इस पर सुबह से चर्चाएं हो रही है। अभी देखिएगा उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा करेंगे और उसका क्या निष्कर्ष निकलता है उस पर भी बात करेंगे। दरअसल देखिएगा दोस्तों, टीईटी एग्ज़ाम हाल फिलहाल में होने वाला है। 18 तारीख इसका डेट है, यानी कि 18 सितंबर 2022 को ये एग्ज़ाम होने वाला है। और अब देखिएगा लगभग फिक्स हो चुका है, इसी डेट में होगा। बार बार देखिएगा न्यूज़पेपर में ये पॉइंट छप रहा है कि 18 सितंबर को ही होने वाला है। तो जो छात्र यहाँ पे डिले कराने की कोशिश कर रहे थे या उसके लिए प्रयास कर रहे थे, मैं उनको कहूँगा देखिएगा वो प्रयास मत करिए, बेटर वे में पढ़ाई करते रहिए क्योंकि चीज़ें देखिएगा अभी थोड़े हाथ से निकलती हुए जा रही हैं। अगर आप उसी में लगे रहेंगे तो आपकी पढ़ाई भी नहीं होगी और आपका पेपर जो है वो भी बिगड़ सकता है। तो मेरे हिसाब से आप तैयारी वगैरह करते रहिए, ज़्यादा दिन बचा नहीं है। अब देखिएगा दोस्तों, जो टीईटी एग्ज़ाम है इसके लिए आपको पता होगा बीएड एवं डीएलएड जो है कंपलसरी है। मैंने ये चीज़ आपको पहले भी बोला था लेकिन छात्र मानते नहीं थे। अब देखिएगा ये चीज़ को जानने के पश्चात भी बिना बीएड एवं डीएलएड डिग्री धारक भी फॉर्म भर दिए हैं। ये चीज़ आज के पेपर में मेंशन किया गया है, दैनिक भास्कर के आज के अंक में ये चीज़ मेंशन है। दरअसल देखिएगा दोस्तों, इस बार जो है टीईटी एग्ज़ाम के लिए कुल मिलाकर सात लाख तिरासी हज़ार जो है फॉर्म्स आए हैं, यानी कितने आवेदन आए हैं। अब देखिएगा जिसमें से कक्षा पहली से पाँचवीं तक के लिए चार लाख उन्नीस हज़ार फॉर्म आए हैं, जबकि देखिएगा कक्षा छठवीं से आठवीं तक के लिए तीन लाख चौंसठ हज़ार फॉर्म आए हैं। दरअसल देखिएगा इस बार रिकॉर्ड तोड़ फॉर्म्स आए हुए हैं, यानी कि देखिए कुल मिलाकर अगर मैं बात करूं तो सात लाख तिरासी हज़ार फॉर्म आए हैं। इसको देखते हुए देखिएगा इस पूरे मामले की पड़ताल की गई, यानी कितने सारे आवेदन आए कि इस पूरे मामले की पड़ताल की गई तो पता चला कि देखिएगा पिछले 22 वर्षों में मात्र तीन लाख सत्ताईस हज़ार जो है लोगों ने ही बीएड एवं डीएलएड किया है। जब देखिएगा दोस्तों यहाँ पे तीन लाख सत्ताईस हज़ार लोगों ने ही बीएड एवं डीएलएड किया है लास्ट 22 वर्षों में, तो इस बार सात लाख तिरासी हज़ार फॉर्म कैसे करके आ गए, जबकि यहाँ पे कंपलसेशन रखा गया था कि बीएड एवं डीएलएड जरूरी है। तो देखिएगा दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जिन्होंने जनरली यहाँ पे देखिएगा कक्षा छठवीं से आठवीं तक के लिए फॉर्म भरा है वो ऑब्वियस सी बात है देखिएगा कक्षा पहली से पाँचवीं तक के लिए भी आवेदन करेंगे ही करेंगे। यानी कि देखिएगा काउंटिंग जो है वो चार लाख उन्नीस हज़ार से हुई है। तो देखिएगा चार लाख उन्नीस हज़ार छात्रों ने इस बार इन एंड ऑल जो है फॉर्म भरा है, जबकि देखिएगा मात्र यहाँ पे तीन लाख सत्ताईस हज़ार लोगों के पास यहाँ पे डिग्री है, यानी कि कुल मिलाकर बयानवे हज़ार जो लोग हैं उनके पास कोई भी डिग्री नहीं है और उन्होंने ज़बरदस्ती का यहाँ पे फॉर्म भर दिया है। तो इसीलिए देखिएगा यहाँ पे मेंशन किया गया है कि व्यापम के द्वारा देखिएगा बयानवे हज़ार फॉर्म जो है निरस्त किए जाएंगे, यानी कि टोटली कैंसिल कर दिया जाएगा इनके द्वारा। अब देखिएगा इसके पीछे एक और रीज़न भी है। दरअसल इस संडे को आपको पता होगा यहाँ पे व्यापम के द्वारा ESC 2022 यानी कि वैज्ञानिक भर्ती परीक्षा ली गई। अब इसमें देखिएगा दोस्तों कुल मिलाकर सात हज़ार पाँच सौ पच्चीस छात्रों ने फॉर्म भरा था। पदों की संख्या थोड़ी कम थी इसके लिए सात हज़ार पाँच सौ पच्चीस छात्रों ने फॉर्म भरा था, जिसमें से मात्र देखिएगा उन्नीस सौ छियालीस लोगों ने पेपर दिया है। यानी कि देखिएगा दोस्तों, जितने लोगों ने भी यहाँ पे फॉर्म भरा था उसमें से मात्र देखिएगा पच्चीस पॉइंट छियासी परसेंट लोगों ने ही एग्जाम दिया, जो कि बहुत ही छोटी संख्या है। यानी कि देखिए दोस्तों, इस एग्जाम में जो एब्सेंटीज हैं उनकी संख्या रिकॉर्ड तोड़ थी, यानी कि 5579 लोगों ने यहाँ पे देखिएगा एग्जाम दिया ही नहीं। अब देखिए दोस्तों, ये सब के पीछे रीज़न क्या है मैं आपको बताते हुए चलता हूँ। दरअसल देखिए, ये जो पड़ताल हो रही है और दुनियादारी हो रहे हैं और इतने एब्सेंटीज वगैरह है, ये सब के पीछे रीज़न क्या है देखिएगा। यहाँ पे आजकल वैसे भी लोग फॉर्म भर दे रहे हैं जिनके पास कोई भी डिग्री वगैरह नहीं रहती है, इनकी जो एलिजिबिलिटी है वो भी फुलफिल नहीं करते हैं, वो भी फॉर्म भर देते हैं। सीधा सीधा रीज़न क्या है, यहाँ पे कोई भी आपको शुल्क नहीं लिया जा रहा है। सबसे मेजर रीज़न यही है। मैं ये चीज़ पहले भी कह चुका हूँ। देखिएगा, जितनी भी यहाँ पे भर्ती कराने वाली बॉडीज़ यानी कि CGPSC हो गई या व्यापम हो गई, इनको थोड़ा बहुत शुल्क रखना था, यानी कि सौ रुपये भी रखते तो देखिएगा एक जेन्युइन पॉइंट में आपके पास आवेदन आते हैं। लेकिन देखिएगा टोटली फ्री करने के पीछे छात्र इसका बहुत बड़ा मिसयूज़ कर रहे हैं। एक पर्टिकुलर वर्ग है जो बहुत बड़ा इसका मिसयूज़ करता है। देखिएगा यहाँ पे आपके पास जो शैक्षणिक योग्यता है वो होती भी नहीं है और यहाँ पे आप आवेदन कर देते हैं, और जिसका खामियाजा क्या होता है, इतनी इतनी बड़ी जो है एब्सेंटीज की संख्या यहाँ पे देखने को मिलती है। प्लस देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे दूसरा जो मेजर रीज़न ये भी है कि देखिए शिक्षक भर्ती, इस बार टेट के लिए अनाप शनाप यहाँ पे फॉर्म इसलिए भी आए हैं क्योंकि आगे चलकर शिक्षक भर्ती है, तो जिनके पास डिग्रीज थी भी नहीं, यानी कि बी एड हो गई या डी एल एड की डिग्री थी भी नहीं, वो भी यहाँ पे आवेदन कर दिए हैं। जबकि उनको मैं बार बार कह चुका था कि देखिएगा इसके लिए कुछ कुछ कंपलसेशन है, इसके बिना आप टेट के एग्जाम नहीं दे सकते, और टेट जब तक आप पास नहीं करते तब तक आप यहाँ पे शिक्षक भर्ती के लिए भी एलिजिबल नहीं रहते। चीज़ों को मैं सौ बार अपने वीडियोज़ में कहता हूँ, और नीचे देखिएगा कमेंट में अनाप शनाप लोग कमेंट कर देते हैं, गुस्सा निकालते हैं, उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ना है, फिर भी मैं बता रहा हूँ। तो ये दो ऐसे मेजर रीज़न थे जिसकी वजह से इतने सारे अनाप शनाप फॉर्म आए हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे व्यापम इतना पड़ताल इसलिए भी कर रहा है क्योंकि देखिए संडे के एग्जाम में इतने सारे जो एब्सेंटीज हुए हैं, देखिएगा व्यापम को तो सबके लिए यहाँ पे व्यवस्था करना ही पड़ता है, व्यवस्था में तो कमी नहीं कर सकते, क्योंकि देखिएगा कितने भी एब्सेंटीज हों व्यापम को अपना काम करना पड़ता है, वो एक बॉडी है। अब देखिएगा दोस्तों, इतना सारा अरेंजमेंट करने के पश्चात इतने सारे एब्सेंटीज देखें तो किसका दिमाग खराब नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे व्यापम का जो अरेंजमेंट है वो छोटा मोटा नहीं होता। देखिएगा आपका जो क्वेश्चन पेपर होता है उसको सेफली सेंटर्स तक पहुंचाना, प्लस देखिएगा दोस्तों आपके जो एग्जाम सेंटर में टीचर्स वगैरह ड्यूटी में रहते हैं उनको भी यहाँ पे चार्जेस पे करने रहते हैं, और बहुत सारी जो है व्यवस्थाएं मेंटेन करनी पड़ती है, इसमें बहुत बड़ी कॉस्टिंग लगती है। जबकि देखिएगा आपसे ज़ीरो शुल्क लिया जा रहा है, और इसके पश्चात इतना सब कुछ हो तो किसी भी एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी को बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ता है। चलिएगा संडे वाले एग्जाम तो छोटा था, अगर देखिए टेट में सात लाख के हिसाब से अगर वो व्यवस्था करेगा, यानी कि व्यापम करेगा व्यवस्था, और उसके पश्चात देखिएगा बाई चांस फिफ्टी परसेंट छात्र जो है वो यहाँ पे एबसेंट हो जाए, क्योंकि वो नॉन सीरियस छात्र, अगर वो एबसेंट हो जाए तो किसका नुकसान है, व्यापम का नुकसान है, यानी कि व्यापम का लगभग साढ़े तीन लाख लोगों का जो व्यवस्था है वो नुकसान में चला जाएगा। तो ये सबको देखते हुए सारी पड़ताल की गई है। अब देखिएगा दोस्तों, मैं ये चीज़ आपको बहुत पहले से कहते हुए आया हूँ कि देखिएगा जिस चीज़ों के लिए आप एलिजिबल नहीं हैं वहाँ पर फॉर्म फिलिंग वगैरह मत करिए।
मैं एक चीज़ आप लोग को बार बार कहता हूँ, देखिएगा जॉब्स के लिए ऐसा पागलपन होना, जुनूनीपन होना बहुत अच्छी बात है, लेकिन देखिएगा जुनून उस हद तक ठीक है जिस चीज़ के लिए आप लोग एलिजिबल हैं। जहाँ आप एलिजिबल ही नहीं हैं वहाँ पे बेकार की उम्मीद रखना या जॉब के लिए जुनून रखना बहुत बेकार और हानिकारक साबित होता है। तो ऐसी चीज़ें मत करिए, क्योंकि देखिएगा जो इतनी पड़ताल वगैरह हो रही है, बाई चांस कल के डेट में व्यापम आपके डेटा वगैरह सेव करना शुरू किया तो जो अपने फेक डेटा के हिसाब से फॉर्म फिलिंग वगैरह कर ली है, यदि वो चीज़ सेव हो गया आपका, यानी कि फेक डेटा आपका सेव हो गया, फेक डिग्री आपकी सेव हो गई, तो कल बाई चांस आप जो यहाँ पे सेलेक्ट हो भी जाते हैं किसी एग्जाम के लिए, आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो आपका सारा पोल पट्टी खुल जाएगा और उसके पश्चात आप किसी भी एग्जाम के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो ऐसा कुछ गलत काम मत करिए, मैं बार बार कह रहा हूँ। ये सब जो चीज़ है इससे बचा करिए, अदरवाइज आपका पूरा जीवन जो है वो दाव में लग जाएगा। तो मेरे अनुसार देखिएगा ऐसा बेवकूफ़ी जो है मत करिए। मैं आपको क्लियर कट शब्दों में, एकदम टफ शब्दों में कह रहा हूँ, ऐसी कोई बेवकूफ़ी मत करिए। और जिन एग्जाम्स के लिए आप एलिजिबल हैं उनके लिए प्रॉपर मेहनत करिए। देखिएगा भले आपके पास लिमिटेड अपॉर्चुनिटीज़ रहेंगी, लेकिन ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ रहेंगी जिसके लिए आप जेन्युइनली जो है यहाँ पे एप्लीकेबल रहेंगे और कल के डेट में आपका सिलेक्शन होता है तो भी आप आगे बढ़ जाएंगे। तो उम्मीद उसी अनुसार रखिएगा। बाकी देखिएगा यहाँ पे जो भी डिटेल्स वगैरह सब कुछ मैं हमारे TELEGRAM ग्रुप में शेयर कर दूंगा। और मेरी कोई बात अगर आपको बुरी लगी होंगी तो उसको माइंड करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं एक बड़े भाई के रूप में आपको यहाँ पे सुझाव दे रहा हूँ और बिल्कुल सही सुझाव दूंगा। देखिएगा मैं छात्रों को खुश करने के लिए अनाप शनाप बातें कभी नहीं करता हूँ। हमेशा से देखिएगा मेरी बातें जो एकदम पॉइंट में रहती हैं, मैं इधर उधर की बातें ज़्यादा करना नहीं चाहता हूँ। तो देखिए अगर आपको कॉन्टेंट पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक साथियों को भी शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो सके। Thank you so much.